देखिए स्टूडेंट, यहां पर JEE MAINS 2019 में क्वेश्चन आया है, उसमें कहा है कि आपने एक डायटोमिक गैस मॉलिक्यूल के लिए हीट रिजिड मॉलिक्यूल है और कांस्टेंट वॉल्यूम पे एनर्जी सप्लाई की जिससे कि उसका टेम्परेचर बढ़ा। कौन सा वॉल्यूम पे? कांस्टेंट वॉल्यूम पे एनर्जी सप्लाई की जिससे उसका टेम्परेचर बढ़ा। और अगर हम उसी को कांस्टेंट प्रेशर पे करें तो हमें कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, और कांस्टेंट वॉल्यूम पे जो एनर्जी दी उसको क्यों बता रखा है। देखिए आप और हम ये बात जानते हैं कि यहां पे पहली हिंट हमें दी गई है कि डायएटॉमिक, जैसे ही डायएटॉमिक वर्ड बोला जाता है, डायएटॉमिक, इसका सीधा मतलब होता है कि हम इसका गामा निकाल सकते हैं। गामा का फॉर्मूला होता है one plus two by F. F को निकाला जाता है थ्री ए माइनस बी से। ए मतलब एटॉमिसिटी होता है, एटॉमिसिटी यहां पे टू ए, रेस्ट्रिक्शन आपके पास में वन है, थ्री टू जा सिक्स माइनस वन फाइव आ जाता है आपके पास में। Now diatomic gas molecule के लिए एफ की वैल्यू फाइव निकल कर आती है। एफ फाइव आती है तो one plus two by five जब आप पुटअप करते हैं तो आपको gamma seven point seven by five मिलता है। डायटोमिक गैस का गामा सेवन बाय फाइव मिला। कांस्टेंट वॉल्यूम पर अगर हम बात करें तो ये फॉर्मूला होता है एनसीवी डेल्टा टी, और कांस्टेंट प्रेशर पर हम बात करें तो ये फॉर्मूला होता है NCP delta T, NCP delta T. हमें कांस्टेंट प्रेशर पर कितनी एनर्जी लगेगी ये निकालना है, तो कांस्टेंट प्रेशर की energy NCP delta T, NCV delta T, N से एन कैंसिल, डेल्टा टी से delta T cancel, CP by CV की वैल्यू गामा होती है, डेल्टा क्यू डेल्टा क्यू वी ये है प्रेशर पर। So delta Q pressure gamma into delta Q at constant volume, gamma की value seven by five multiply by Q, इस तरह से गामा की वैल्यू दी जा सकती है seven by five multiply by Q. So option A will be the correct option. तो यहां पे हमें सीखने को दो बातें मिली शॉर्टकट में। पहली बात मिली गामा कैसे, डायटोमिक वर्ड से गामा समझ में आया। दूसरा, चेंज इन टेम्परेचर सेम दे रखा था तो सीपी बाय सीवी को गामा कहते हैं, ये हमने सीखा।